महाराष्ट्र के सीएम उद्धव ठाकरे के बेटे aditya thackeray ke khilaaf में सेंट्रल agency ईडी के द्वारा की जा रही कार्रवाई को लेकर अभी अभी एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। जैसा कि महाराष्ट्र में पिछले कुछ टाइम से लगातार सेंट्रल agency के द्वारा कार्रवाई की जा रही है और कई बड़े मंत्रियों को गिरफ्तार भी किया गया है, लेकिन अब इन्हीं सब चीज़ों के बीच में पर्यावरण मंत्री aditya thackeray को लेकर एक अपडेट आ रही है, जहां पर बताया जा रहा है कि सेंट्रल agency ईडी के द्वारा जल्द ही उनके खिलाफ में एक बहुत ही बड़ी कार्रवाई की जाने वाली है। और ये जो अपडेट दी गई है वो किसी और के द्वारा नहीं बल्कि खुद जो है बीजेपी नेता किरीट सोमैया के द्वारा दी गई है। आप सबको पता ही होगा, बीजेपी नेता किरीट सोमैया ने अभी अभी जिन जिन मंत्रियों का नाम लिया है उन सारे के सारे मंत्रियों के खिलाफ में कार्रवाई हुई है, चाहे वो बात की जाए नवाब मलिक की, चाहे हम बात करें अनिल देशमुख की। अब इन्हीं सब चीज़ों के बीच में बीजेपी नेता किरीट सोमैया ने ए, मीडिया से बात करते हुए बोला है कि aditya thackeray ke khilaaf में ईडी के पास में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में सबूत मिल चुके हैं और जल्द ही ईडी की टीम के द्वारा aditya thackeray ke khilaaf में छानबीन की जाएगी। और जैसे ही aditya thackeray ke khilaaf में छानबीन ईडी के द्वारा शुरुआत की जाएगी, उसके जस्ट बाद aditya thackeray का भी हालत वही होगा जो कि पहले ही एनसीपी के कई बड़े मंत्रियों के साथ में हो चुका है, जैसे कि अनिल देशमुख और नवाब मलिक। बाय the way, जैसा कि बीजेपी नेता किरीट सोमैया के द्वारा दावा किया जा रहा है, अगर ये सच होता है तो हो सकता है कि आने वाले टाइम पे aditya thackeray को भी गिरफ्तार किया जा सकता है। अभी कुछ दिनों पहले ही आपने देखा था कि जो उद्धव ठाकरे हैं, इनके साले के घर पे भी रेड मारी गई थी ईडी के द्वारा और वहां से काफ़ी ज़्यादा मात्रा में प्रॉपर्टी भी जब्त की गई थी। अब देखते हैं आने वाले टाइम पे जैसा कि इनके द्वारा दावा किया जा रहा है aditya thackeray ke khilaaf में कार्रवाई की जाएगी या नहीं। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।